Hello everyone, welcome to the study concept. MP GK की एमसीक्यू सीरीज में आपका फिर से स्वागत है। और ये इसका फिफ्टी फोर्थ वीडियो है जो कि लगातार ये सीरीज चल रही है, जिसमें कि मैं Madhya Pradesh GK के पूरे टॉपिक वाइज एमसीक्यू लेके आया हूँ। और हर वीडियो में मैं 25 क्वेश्चंस लेके आता हूँ जो कि टॉपिक वाइज होता है, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। हर टॉपिक पर डीप एनालिसिस, हर क्वेश्चन का डीप एनालिसिस आपको इसमें मिलने वाला है Madhya Pradesh GK पर। तो वो सारे विद्यार्थी जो कि Madhya Pradesh GK का अध्ययन कर रहे हैं, उसको पढ़ना चाहते हैं, उसको समझना चाहते हैं, डीप एनालिसिस चाहते हैं, वो सारे विद्यार्थी मेरे इस सीरीज से जुड़ जाएं, जो कि है Madhya Pradesh GK पर आधारित पूरी कंप्लीट सीरीज, जिसमें कि टोटल दस हज़ार क्वेश्चंस कंप्लीट कवरेज रहेगा। तो सारे विद्यार्थी लगातार जुड़े रहें, उसके लिए मेरा चैनल Study Concept सब्सक्राइब कर लें। ऑल नोटिफिकेशन के साथ में ध्यान रहे, ऑल का रेडियो बटन सेलेक्ट करने के बाद ही आपको सब्सक्राइब का बटन क्लिक करना है, जिससे कि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे जो भी मैं अपलोड करूंगा, चाहे वो Madhya Pradesh GK हो या फिर mppsc पर आधारित टॉपिक वाइज वीडियो या अन्य कमीशन पर आधारित। तो जितने भी वीडियोज आपको लगातार मिलेंगे उन सभी के नोटिफिकेशन भी आपको लगातार मिलेंगे, जिससे कि एक भी वीडियो आपका मिस नहीं हो पाएगा। और साथ ही साथ मेरे सारे वीडियोस जो भी आप देख रहे हैं उसको आप लाइक बटन जरूर दबाएं, साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि अन्य वो परीक्षार्थी जो कि इन सभी टॉपिक्स को मिस कर रहे हैं वो भी लगातार जुड़ें और मेरे वो सारे वीडियोज़ देखकर वो अपनी परीक्षा की तैयारी कर सकें। तो चलिए शुरू करता हूँ ये चौवनवा वीडियो जो कि Madhya Pradesh GK का पूरा कंप्लीट टॉपिक वाइज एनालिसिस है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, हर क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी सिद्ध होगा, आखिरी तक आप जरूर देखिएगा। लीजिए आ गया पहला क्वेश्चन आपके सामने, मध्य प्रदेश में पशु चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ पर है? इंदौर, रतलाम, महू या फिर पीलूखेड़ी। तो इसका सही विकल्प है वो है महू, जो कि है इंदौर में, ठीक है ना। ये मैं आपको पहले भी आपको बता चुका हूँ, ये इंदौर में स्थित है। इसमें इंदौर भी ऑप्शन दिया हुआ है, तो इंदौर की महू तहसील में है ये, ठीक है। इसमें एग्जैक्ट दिया हुआ है, इसलिए आप उनको महू को ही सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो ये महू में स्थित है। और इसके अलावा मध्य प्रदेश में पशु पशु चिकित्सालय अन्य दो जिलों में भी है, जो कि है जबलपुर, ये भी आपको पता होना चाहिए, और साथ में रीवा, ठीक है। इन दोनों जिलों में भी पशु चिकित्सा महाविद्यालय स्थित है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आ गया, राज्य का एकमात्र यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय कहां पर स्थापित किया गया है? खंडवा, बुरहानपुर, मंदसौर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही विकल्प है वो है बुरहानपुर। बुरहानपुर जो कि मध्य प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला कहलाता है, वहां पर स्थित है एकमात्र, ध्यान रखिएगा, मध्य प्रदेश का एकमात्र यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय है। और ये सागर जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है उसके द्वारा इसको संचालित किया जाता है। ध्यान रखिएगा, सागर की जो doctor H S Gaur university है वो इसको पूरा संचालित करती है इस महाविद्यालय को, ठीक है ना, उसके अंडर में आता है ये। और ये जरूर ध्यान रखिएगा, बुरहानपुर जो कि मध्य प्रदेश का दक्षिणतम जिला है, सबसे दक्षिणी जिला बुरहानपुर है, जो कि खंडवा से अलग होके बनाया गया था इसको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न आ गया, प्रदेश का सबसे पुराना जो चिकित्सा महाविद्यालय है वो कहाँ पर स्थित है, कौन सा है? और गजरा राज्य चिकित्सा महाविद्यालय ग्वालियर, महात्मा गांधी मेमोरियल चिकित्सा महाविद्यालय इंदौर, या फिर शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय जबलपुर, या एसएन मेडिकल कॉलेज रीवा। तो इसमें से सही विकल्प कौन सा है? देखिए सबसे पुराना यानी कि सबसे पहले स्थापित किया गया चिकित्सा महाविद्यालय के बारे में पूछा है, तो इसका जो सही विकल्प है वो है ए, गजरा राज्य चिकित्सा महाविद्यालय जो है वो सबसे पहले मध्य प्रदेश में खोला गया था। और इसकी स्थापना कब की गई थी? 1946 में इसको स्थापित किया गया था, जो कि ग्वालियर में स्थित है, ठीक है। गजरा राजे जो कि सिंधिया घराने के जो गजरा मतलब राजे जो हैं उन्हीं के नाम पर ये स्थापित किया गया था, ठीक है, 1946 में। और पूरे मध्य प्रदेश में कितने? 6 चिकित्सा महाविद्यालय हैं जो कि सरकारी हैं, ठीक है ना, 6 मेडिकल कॉलेज। ये आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, जो कि एमपी में है अभी। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम की स्थापना कब की गई थी? 1966, 1968, 1970 या 1972 में? तो इसका जो सही विकल्प है वो कौन सा है? तो इसका जो सही विकल्प है 1968, 1968 में मध्य प्रदेश पाठ्य पुस्तक निगम की स्थापना की गई थी, ठीक है। और इस ये कहाँ पर है इसका ये पाठ्य पुस्तक निगम का मुख्यालय? वो है मध्य प्रदेश के भोपाल में। भोपाल जो कि मध्य प्रदेश की राजधानी है, वहां पर स्थित है ये, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश उच्च शिक्षा अनुदान आयोग इसकी स्थापना कब की गई थी? 1969 में, 1971 में, 1973 में या 1978 में? तो इसका सही विकल्प है सा नाइन, ये हुई, हुई थी 1973 में, जो कि 27 जुलाई, अगर एग्जैक्ट देखा जाए तो 27 जुलाई 1973 में इसकी स्थापना की गई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में इसका हेडक्वार्टर है, मुख्यालय, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आ गया, सर्वाधिक महाविद्यालय सबसे ज्यादा कॉलेज किस यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आते हैं? कौन सी यूनिवर्सिटी है? डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय जो कि सागर में है, या विक्रम यूनिवर्सिटी जो कि इंदौर में है, देवी अहिल्या विश्वविद्यालय जो कि इंदौर में है, या फिर रानी दुर्गावती यूनिवर्सिटी जो कि जबलपुर में है। तो बताइए इसमें से कौन सी यूनिवर्सिटी जिसमें कि सबसे अधिक कॉलेज इसके साथ में एफिलिएट हैं? तो उसका सही विकल्प है डॉक्टर एच एस गौर। ये जो यूनिवर्सिटी है ये मध्य प्रदेश की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी है, यानी कि सबसे पहले अगर कोई यूनिवर्सिटी खोली गई थी मध्य प्रदेश में तो doctor H S Gaur university खोल गई थी। और इसके अंतर्गत 50 कॉलेज आते हैं जो कि इससे एफिलिएट हैं, ठीक है। सबसे अधिक कॉलेज अगर हैं तो वो हैं डॉक्टर एच एस गौर, जो कि इस समय केंद्रीय विद्यालय है, ठीक है, केंद्रीय यूनिवर्सिटी घोषित की गई है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो गई है। देन उसके बाद में अगर सेकंड नंबर पर किसी का नंबर लगता है तो वो लगता है उज्जैन की विक्रम यूनिवर्सिटी को, जिसमें कि टोटल 44 कॉलेज आते हैं, ठीक है, ये क्लियर होना चाहिए। फिर अगर थर्ड नंबर पर जो नंबर आता है वो आता है डॉक्टर ये रानी दुर्गावती यूनिवर्सिटी, जो कि 27, 27 कॉलेज हैं अगर इन्हीं कॉलेज की बात की जाए। फिर उसके बाद में इसमें जो देवी अहिल्या यूनिवर्सिटी है ये 19 कॉलेज हैं इसके साथ में एफिलिएटेड, ठीक है। तो सबसे पुरानी university doctor H S Gaur university जो कि अभी सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो गई है, और इसमें टोटल 50 कॉलेज इसके अंदर में आते हैं, ठीक है। और मध्य प्रदेश की सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी ये आपको याद रखना होगा, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, डॉक्टर अंबेडकर राष्ट्रीय सामाजिक विज्ञान संस्थान ये कहाँ पर है? जामनगर, महू, धामनोद या फिर जावरा। तो इसका जो सही विकल्प है वो है बा, महू में है। और महू जैसा कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं पिछले वीडियो के प्रश्नों में, महू डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली है और यहीं पर यह संस्थान स्थापित किया गया है। और इस संस्थान का जो मुख्य उद्देश्य है वो है अनुसूचित, जो कि बैकवर्ड क्लास और अनुसूचित जाति के जो लोग हैं, ठीक है ना, उनका उत्थान करना और उनको नए अवसर उपलब्ध कराना इस सामाजिक संस्थान का मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। महू कहाँ पर है? ये ये इंदौर के अंतर्गत आता है, इंदौर की ये तहसील है, आपको मालूम होगा। महू बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, किसके लिए? नदी और पहाड़ों के लिए। यहाँ पर मध्य प्रदेश की चौथी सबसे ऊंची चोटी जाना पावा, ठीक है ना, जाना पावा यहीं से निकलती है, जाना पावा पहाड़ी यहीं पे है। और यहीं से कौन सी नदी निकलती है? चंबल नदी निकलती है, चंबल नदी। और इसकी ऊंचाई कितनी है? इसकी है 881 मीटर ऊंची है ये जाना पावा, और मध्य प्रदेश की चौथी सबसे ऊंची चोटी कहलाती है ये, ठीक है ना। इसके बाद में इससे पहले जो आती है वो आती है सिगार चोटी, जो कि आठ सौ चौरासी मीटर ऊंची है, ठीक है ना, ये क्लियर होना चाहिए। चंबल नदी मध्य प्रदेश की दूसरी सबसे लंबी नदी जो कि नौ सौ पैंसठ, नौ सौ पैंसठ किलोमीटर का रन है जो, ठीक है ना। चंबल यमुना नदी की ये सहायक नदी है और इसकी भी अन्य सहायक नदी हैं जो कि मध्य प्रदेश से उत्तर की प्रवाह की तरफ में जाती हैं, ठीक है ना। तो मैं आपको बताना चाहता हूं इसी के साथ में कि मैं अब आपको ये सारी चीज़ें जो कि मैंने मध्य प्रदेश जीके का मैं अपने चैनल पर पढ़ा रहा हूं, अब आपको मैं Unacademy के माध्यम से भी क्लास लेने जा रहा हूं जो कि लाइव क्लास रहेंगी। यहाँ पे हम आपके साथ में लाइव इंटरेक्ट करेंगे और आपके जितने भी डाउट हैं जो कि मध्य प्रदेश जीके से जुड़े हुए हैं, Unacademy पर मैं आपको क्लास लेने वाला हूं, तो उसमें जितने भी डाउट आपके मन में रहेंगे वो सारे डाउट आप लाइव मुझसे इंटरेक्ट कर सकेंगे और लाइव मुझसे जुड़ के वो सारे क्वेश्चंस कर सकते हैं। और साथ ही साथ में हम वो सारे क्वेश्चंस उसमें कवर करेंगे जो कि आप पढ़ना चाहते हैं। तो अब आप बहुत ही जल्द मुझसे Unacademy पर लाइव इंटरेक्ट कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी मैं उस पर लाइव क्लास लेने जा रहा हूं, जिसका लिंक आपको आने वाले वीडियोस में बिल्कुल मिल जाएगा। उसको क्लिक करके आप लाइव क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो सारे विद्यार्थियों से मैं कहना चाहूँगा अब आप मुझसे Unacademy पर भी जुड़िए लाइव क्लास के साथ में, जिसमें मध्य प्रदेश जीके और mppsc के पूरे टॉपिक्स मैं वहाँ पर कवर करने वाला हूँ। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा Unacademy के बारे में। अगर आप mppsc और MP Police की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए लाया है Free Test. आइए जानते हैं ये कौन-कौन से टेस्ट हैं और आप इनको देकर अपनी तैयारी को कैसे मजबूत कर सकते हैं। यह टेस्ट दे सकते हैं वो भी फ्री में। जो भी बच्चे mppsc की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए Unacademy लाया है Championship टेस्ट सीरीज। यह टेस्ट सिर्फ आपकी तैयारी पूरी नहीं कराएगा, उसके साथ-साथ मौका देगा Unacademy का एक मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन जीतने का। बस आपको टॉप 3 में आना है और किसी भी एग्जाम को पास करना है। जो बच्चे MP Police और mpsi की तैयारी कर रहे हैं उनको भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आपके लिए भी सिमिलर अपॉर्चुनिटी है। आज ही हिस्सा लीजिए और अपनी तैयारी को मजबूत करें। पाएं मौका Unacademy के सब्सक्रिप्शन जीतने का। आइए अब जान लेते हैं Unacademy के प्लस बैचेस के बारे में, जो आपकी ज़रूरत के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट हैं। जी हाँ, अब Unacademy के साथ अपने प्रिपरेशन की ज़रूरत के अनुसार बैच ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी MPPSC Prelims में सिलेक्शन पक्की कर सकते हैं। यह सारे बैचेस जल्द ही शुरू हो रहे हैं और अपनी प्रिपरेशन में आप जहां पर भी हैं वहां से आपको बहुत मदद करने वाले हैं। जो बच्चे MPPSC Prelims 2020 की तैयारी कर रहे हैं, ध्यान से सुनिए। आपकी तैयारी के लिए Unacademy ने लॉन्च किया है अचीवर बैच, जिसमें आपको mppsc का कंप्लीट मार्गदर्शन मिलेगा, वो भी mppsc के टॉप एडुकेटर से। यह बैच 18 फरवरी से शुरू हो चुका है, अभी भी देरी नहीं हुई है, आज ही ज्वाइन करें। इस कोर्स का कोड मैंने अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहां से आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। जो बच्चे MPPSC Prelims and Mains 2020 की तैयारी इंग्लिश मीडियम में कर रहे हैं वो ध्यान से सुनिए। आपकी तैयारी के लिए Unacademy ने लॉन्च किया है फाउंडेशन बैच, जिसमें आपको mppsc का कंप्लीट मार्गदर्शन मिलेगा, वो भी mppsc के टॉप एडुकेटर से। यह बैच 18 फरवरी से शुरू हो चुका है, अभी भी देरी नहीं हुई है, इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहां से आप क्लिक करके इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। जो बच्चे MPPSC Prelims and Mains 2020 की तैयारी हिंदी में कर रहे हैं वो भी ध्यान से सुनिए। आपके लिए Unacademy ने लॉन्च किया है लक्ष्य MPPSC फाउंडेशन बैच, जिसमें आपको mppsc का कंप्लीट मार्गदर्शन मिलेगा, वो भी mppsc के टॉप एडुकेटर से। यह बैच 19 फरवरी से शुरू हो चुका है, अभी भी देरी नहीं हुई है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। Unacademy में इंडिया के टॉप एडुकेटर्स आपको पढ़ाते हैं, तो आज ही ज्वाइन करें, देरी किस बात की है, और अपना लक्ष्य हासिल करें। और जब आप ज्वाइन करेंगे तो मेरा कोड यूज करना मत भूलिएगा। जैसे ही आप मेरा कोड यूज करेंगे इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट मिलेगा। मेरा रेफरल कोड है HARDYALKUSHWAHA, जो कि कैपिटल लेटर में लिखा हुआ है। तो जल्द ही इस ऑफर का फायदा उठाइए, आखिरी कुछ दिन ही शेष रह गए हैं। फर्स्ट मार्च से ये डिस्काउंट 10% से घटकर 5% हो जाएगा। तो आज ही सब्सक्राइब करें और मेरा रेफरल कोड लगाना मत भूलिएगा। जैसा कि मैंने बताया आपको, मेरा रेफरल कोड है कैपिटल लेटर में जो आपको लिखा हुआ है, HARDYALKUSHWAHA। अगला प्रश्न आ गया, Lakshmibai college of physical education ये कहाँ पर स्थित है? ग्वालियर में, इंदौर में, भोपाल में या फिर जबलपुर में? तो इसका जो सही विकल्प है वो है ग्वालियर। मध्य प्रदेश के ग्वालियर संभाग या फिर जिला कुछ भी कह लीजिए, वहां पर ये Lakshmi Bai college of physical education स्थित है। और ये एशिया का सेकेंड, ध्यान रखिएगा, एशिया कॉन्टिनेंट का ये सेकेंड कॉलेज है और मध्य प्रदेश का ये पहला फिजिकल एजुकेशन कॉलेज यहाँ पे खोला गया था। और इसकी स्थापना कब की गई थी? ये स्थापित हुआ था 1957 में, ठीक है ना, 17 अगस्त 1957 में इसका, इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। ये क्लियर है आपको? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश के किस स्थान पर कृषि महाविद्यालय नहीं है? इंदौर, खंडवा, सीहोर या भोपाल? तो इसमें भोपाल ही ऐसा जो मध्य प्रदेश की राजधानी है, यहाँ पे कि कृषि महाविद्यालय नहीं है। बाकी के ये तीनों जो जिले हैं यहाँ पर कृषि महाविद्यालय स्थापित है। इसके अलावा अन्य जिले भी हैं यहाँ पे कि कृषि महाविद्यालय स्थापित किए गए हैं, जैसे कि इसमें बता दिया गया है इंदौर, खंडवा और सीहोर है ही है। इसके अलावा जबलपुर, जो कि मैं यहाँ लिख रहा हूँ, ये भी आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, जबलपुर में भी है कृषि महाविद्यालय। और इसके अलावा कहाँ पर है? हम्म, ग्वालियर, ठीक है, ग्वालियर में भी है, ये भी आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। और मंदसौर, रीवा और चित्रकूट, जो कि कहाँ पर है? सतना में है। तो ये अन्य जगह में भी यहाँ पर कृषि महाविद्यालय स्थापित किए गए हैं, ठीक है। तो इंदौर, खंडवा, सीहोर, जबलपुर, ग्वालियर, मंदसौर, रीवा और चित्रकूट, तो इन सभी जगह पर कृषि महाविद्यालय हैं। तो ये भी आपको याद रखना है, भोपाल में नहीं है, ये क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, माध्यमिक शिक्षा मंडल का कार्यालय कहाँ पर है? इंदौर में, भोपाल में, उज्जैन में या ग्वालियर में? तो ये भोपाल में स्थित है, जैसे कि आपको पहले भी जानकारी होगी। और इसका जो संभागीय कार्यालय है वो इंदौर में स्थापित है, ठीक है ना।
ये मुख्य कार्यालय है जो कि भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी में है और संभागीय कार्यालय इंदौर में स्थापित है, ठीक है ना। अब आप मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि अब आप मुझे Unacademy पे भी ज्वाइन कर सकते हैं और Unacademy पे अब आप मेरे को लाइव इंटरेक्ट कर सकते हैं। और ये सभी जो कि मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ मध्य प्रदेश जीके, वो पूरा का पूरा लाइव इंटरेक्शन मैं आपको Unacademy पर देने वाला हूँ, यहाँ पे कि आप लाइव डाउट क्लियर मुझसे कर पाएंगे। बहुत ही जल्द मैं उसमें लाइव क्लास लेने वाला हूँ, ठीक है ना। तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से ही बताना चाहता हूँ कि अब आप मुझसे वहाँ पर भी जुड़ सकते हैं। उसका लिंक बहुत ही जल्दी आने वाले वीडियोस में आपको मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको टाइम भी मालूम पड़ जाएगी कि रेगुलर मैं कब आपको लाइव इंटरेक्ट करने वाला हूं MP जीके की क्लास में। अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश में निजी क्षेत्र का पहला पत्रकारिता महाविद्यालय कहाँ पर है? इंदौर में, भोपाल में, सागर में या फिर जबलपुर में? तो इसका जो सही विकल्प है वो है इंदौर। इंदौर में स्थापित किया गया है और इसका स्थापना की गई थी 1999 में। आपको सन भी याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, हेड स्टार्ट योजना कब शुरू की गई थी? 2000 में, 2003 में, 2005 में या फिर इसमें से कोई भी विकल्प नहीं है। तो इसका जो सही विकल्प है वो है आ, सन 2000 में ये हेड स्टार्ट योजना शुरू गई थी और इसमें कक्षा आठवीं तक के जितने भी विद्यार्थी हैं, ठीक है ना, उनको कंप्यूटर शिक्षा के कार्यक्रम में शामिल करना जरूरी था, ठीक है ना। मतलब उन सभी को कंप्यूटर ज्ञान, ध्यान रखिएगा, कंप्यूटर ज्ञान देना आवश्यक हो गया था। तो ये उसके अंतर्गत हेड स्टार्ट योजना शुरू की गई सन 2000 में, ठीक है ना, जितने भी कक्षा 8 तक के विद्यार्थी हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, कस्तूरबा गांधी विद्यालय योजना कब लागू हुई थी? ये विकल्प है आपके सामने, 97, 2001, 2003 या 2005। तो इसका सही विकल्प है 2005 में ये योजना चालू की गई थी और इस योजना का उद्देश्य था 10 वर्ष तक की जो भी बालिकाएं हैं, ठीक है ना, उनको यहाँ पर एडमिशन, उनका यहाँ पर, उनको यहाँ पर शिक्षा दिलाना इस योजना का मुख्य उद्देश्य रहा। अच्छा, इसके अलावा और भी योजनाएं हैं जो कि शिक्षा से संबंधित हैं, उसके बारे में भी आपको जानकारी होना बहुत ही आवश्यक है। जैसे कि 1997 में शिक्षा गारंटी योजना चालू की गई थी, ये भी आपको पता होना चाहिए, शिक्षा गारंटी योजना, ठीक है ना, जो कि शिक्षा की गारंटी दे रही थी, ठीक है। इसके साथ में 2003 में एक और योजना चालू हुई जिसका नाम है पढ़ना बढ़ना योजना, पढ़ना और बढ़ना योजना, ठीक है ना। ये दोनों योजना शिक्षा से रिलेटेड हैं, ठीक है ना। एक योजना ये कस्तूरबा गांधी विद्यालय योजना, दूसरी शिक्षा गारंटी योजना जो कि 1997 में, और तीसरी 2003 में पढ़ना बढ़ना योजना, ठीक है ना। ये तीनों योजना शिक्षा से संबंधित रही हैं, ठीक है।
अगला प्रश्न आ गया, निम्न में से किस विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया है? जो कि मैं आपको पिछले प्रश्नों में ही बता चुका हूं, तो आप आसानी से उसका आंसर दे सकते हैं। तो इसका जो सही विकल्प है सा डॉक्टर हरि सिंह विश्वविद्यालय, जो कि सागर में स्थित है, उसको केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया है, ठीक है ना। और ये मध्य प्रदेश का सबसे पुराना विश्वविद्यालय, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश का यह विश्वविद्यालय यूनेस्को द्वारा मेगा यूनिवर्सिटी का दर्जा प्राप्त कर चुका है। तो वो कौन सा विश्वविद्यालय है मध्य प्रदेश का? देवी अहिल्या, राजा भोज मुक्त विश्वविद्यालय, माखनलाल चतुर्वेदी विश्वविद्यालय या फिर विक्रम विश्वविद्यालय। तो कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसको कि यूनेस्को ने मेगा यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया है? तो इसका सही विकल्प है बा, राजा भोज मुक्त विश्वविद्यालय या फिर यूनिवर्सिटी, इसको यूनेस्को ने, ठीक है, मेगा यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया है। और ये मध्य प्रदेश का पहली यूनिवर्सिटी है जिसको कि ये दर्जा प्राप्त हुआ है मेगा यूनिवर्सिटी का, जो कि यूनेस्को ने दिया है, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, तकनीकी शिक्षा के क्षेत्र में विश्व बैंक परियोजना के तहत मध्य प्रदेश के कुल कितने महाविद्यालय शामिल किए गए हैं? दो, पांच, सात या फिर नौ। तो इसका सही विकल्प है सात। जो सात महाविद्यालय हैं उनको विश्व बैंक परियोजना जो कि 2003 से लेकर 2007 तक थी, उसमें इन सात महाविद्यालयों को शामिल किया गया, जिसमें कि पांच जो कॉलेज थे वो इंजीनियरिंग के थे, ठीक है, और दो जो कॉलेज थे वो पॉलिटेक्निक थे, ठीक है ना। ये आपको क्लियर होना चाहिए। पॉलिटेक्निक के कॉलेज थे, टोटल मिला के सात कॉलेज को विश्व बैंक परियोजना के तहत शामिल किया गया था, ठीक है ना, जो कि तकनीकी क्षेत्र के हैं। पांच इंजीनियरिंग, दो पॉलिटेक्निक, तो all these are all these seven from the technical education, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया सत्रहवां, मध्य प्रदेश में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस की जो संख्या है वो कितनी है? चार, पाँच, छह या सात? मैं पिछले प्रश्न में भी आपको बता चुका हूं कि इसकी जो संख्या है टोटल छह मेडिकल कॉलेज हैं जो कि मध्य प्रदेश में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के अंतर्गत आते हैं, और वो कौन-कौन से हैं ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। देखिए, एक तो है जो ग्वालियर का सबसे पुराना मेडिकल कॉलेज है, कौन सा? गजरा राजे मेडिकल कॉलेज। दूसरा है इंदौर का, ठीक है, इनको मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कहाँ कहाँ पर है जो। और तीसरा जो है वो है भोपाल का, जो कि जीएमसी है, गांधी मेडिकल कॉलेज। और चौथा जबलपुर का है, ठीक है ना, सब जिले का नाम बता रहा हूँ आपको। पांचवा जो है वो है रीवा, और छठवां जो है वो है सागर में, ठीक है, सागर मेडिकल कॉलेज। तो all these are the medical colleges which is from the Madhya Pradesh government, ठीक है। ये छह कॉलेज हैं, इनका आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न आ गया आपके सामने, निम्न में से किस भाषा का प्रथम विश्वविद्यालय मध्य प्रदेश में खोला गया था? उर्दू, संस्कृत, हिंदी या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही विकल्प है संस्कृत महाविद्यालय, संस्कृत यूनिवर्सिटी, सॉरी विश्वविद्यालय है ये। संस्कृत यूनिवर्सिटी मध्य प्रदेश की सबसे पहली यूनिवर्सिटी खोली गई थी और ये कहाँ पर? उज्जैन में। ये भी आपको पता होना चाहिए कि उज्जैन जिले में इस यूनिवर्सिटी को खोला गया था और ये 2008 में, 2008 में 17 अगस्त, अगर एग्जैक्ट देखा जाए तो 17 अगस्त 2008 में इस यूनिवर्सिटी को का उद्घाटन हो गया था। और इसकी सब, सबसे पहले कुलपति थे वो कौन थे? डॉक्टर मोहन गुप्ता, ठीक है ना। कौन थे? डॉक्टर मोहन गुप्ता जी इसके पहले कुलपति थे, जो कि एक रिटायर्ड आईएएस थे। ध्यान रखना, रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर थे ये, ठीक है, रिटायर्ड। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश के किस शहर में संगीत विश्वविद्यालय स्थापित किया गया है? मोहद, ग्वालियर, उज्जैन या फिर इंदौर? तो इसका सही विकल्प है बा, इंदौर में स्थापित किया गया है ये, जो कि सन 2008 में ही इसकी प्रस्ताव पारित कर दिया गया था और ये ग्वालियर में ही स्थापित किया गया। भोपाल में आयोजित एक परि, एक, एक बैठक थी, उस बैठक में इसको क्लियर किया गया, ठीक है। और जिसका नाम क्या है? राजा मानसिंह तोमर संगीत एवं कला विश्वविद्यालय, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया आपके सामने, वर्तमान में मध्य प्रदेश में जो कृषि महाविद्यालय है उनकी संख्या कितनी है? 6, 10, 8 या फिर 9? तो इसका जो सही विकल्प है वह है 9 कृषि महाविद्यालय हैं जो कि मध्य प्रदेश में अभी तक स्थापित किए गए हैं, ठीक है ना। और इसमें सभी को बरवली में बता देता हूँ कौन-कौन से कृषि महाविद्यालय हैं जो कि मध्य प्रदेश में है। देखिए, एक तो रीवा में है, आपको क्लियर होना चाहिए, रीवा में कृषि महाविद्यालय है, साथ ही साथ में मंदसौर में है और गंजबासौदा विदिशा में अभी लेटेस्ट में ही इस कृषि विद्यालय, कृषि महाविद्यालय की स्थापना की गई है जो कि 2008 में हुई थी, ठीक है, क्लियर हो गया। और साथ में 2016 में पवार खेड़ा, जो पवार खेड़ा है जो कि होशंगाबाद में है, ठीक है, वहां पर कृषि महाविद्यालय की स्थापना की गई थी। तो इसमें इस प्रकार से टोटल मिलाकर अभी 9 कृषि विश्वविद्यालय, कृषि महाविद्यालय, देखिए बार बार आ रहा है, कृषि महाविद्यालय की स्थापना मध्य प्रदेश में की गई है, ठीक है।
अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश में संस्कृत विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया गया? देखिए मैं पिछले प्रश्न में भी ये पूछ चुका हूँ, दोबारा आ गया है, रिपीट हो गया है प्रश्न, इस प्रश्न में फिर से पूछा है। तो बताइए, भोपाल, मोहत, ग्वालियर या उज्जैन? तो उज्जैन, जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ, 2008 में उज्जैन में ये संस्कृत विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी, जिसका नाम है महर्षि पाणिनि विश्वविद्यालय, ठीक है, जो कि मैंने आपको पिछले प्रश्न में ही क्लियर कर दिया है। मध्य प्रदेश का खुला विश्वविद्यालय, इसको बोलते हैं ओपन यूनिवर्सिटी, वो कहाँ पर है? सतना, इंदौर, जबलपुर या भोपाल? तो भोपाल में है। पिछले प्रश्न में ही मैं आपको बता चुका हूँ ओपन यूनिवर्सिटी, जिसको कि यूनेस्को ने इसको मेगा यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया है, ये मैंने आपको बताया था पहले ही, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश में जन शिक्षा अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? 2000 में, 2001 में, 2002 में या फिर 2003 में? तो इसका जो सही विकल्प है सन 2000 में मध्य प्रदेश में जन शिक्षा अधिनियम लागू किया गया था और इसका जो उद्देश्य था वो था प्रदेश में शिक्षा में सुधार लाना, जो शिक्षा की स्थिति थी उसमें सुधार लाना इसका मुख्य उद्देश्य था, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, मध्य प्रदेश के किस जिले में आईआईटी और आईआईएम संस्थान स्थित हैं? भोपाल, जबलपुर, इंदौर या फिर ग्वालियर? तो इसका सही विकल्प है इंदौर। इंदौर ही एक ऐसा पूरे देश का एक ऐसा जिला है जो कि प्रदेश का जिला भी है और देश का ऐसा जिला है जहाँ पे कि ये दोनों संस्थान स्थित हैं, आईआईएम, आईआईटी और आईआईएम। इसमें जो आईआईएम है इसकी स्थापना 1996 में की गई थी और आईआईटी की स्थापना 2008 में की गई, ठीक है ना। तो दोनों संस्थान देश का एक पहला ऐसा जिला है यहाँ पे कि दोनों संस्थान स्थित हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? जबलपुर, भोपाल, इंदौर या अमरकंटक? तो कौन सा विकल्प इसका सही है बताएं जल्दी से फटाफट। Amarkantak. Amarkantak is the correct answer होगा बेटा ये, ठीक है ना। और इसकी जो स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना ये स्थापित हुआ था 2008 में। और इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो क्या था? आदिवासी शोध, ठीक है ना, जो आदिवासी जन समुदाय होता है, ठीक है ना, उस पर शोध करना, ठीक है, ये आपको क्लियर होना चाहिए। आदिवासी जन समुदायों पर, ठीक है ना, जो जन समुदाय है, ठीक है ना, उस पर शोध करने के लिए इस यूनिवर्सिटी की स्थापना की गई थी। कहाँ? अमरकंटक। कहाँ पर है ये अमरकंटक? ये है अनूपपुर में। अनूपपुर, यहाँ से के तीन नदी निकली हैं। कौन कौन सी तीन नदी निकली हैं? नर्मदा, सोन और जोहिला, ये तीन नदी हैं। इसमें ये दोनों नदियों का संगम है, ठीक है ना। इसमें सोन की ये सहायक नदी है जोहिला नदी, बाकी नर्मदा नदी ये पश्चिम की ओर चली जाती है, पश्चिम की ओर, और सोन नदी जो कि उत्तर की ओर जाती हुई पूर्व में मुड़ जाती है, ठीक है ना। ये इंडिपेंडेंट नदी है, इसकी अन्य सहायक नदियां हैं, और सोन नदी जो है ये गंगा की सहायक नदी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये थे टोटल 25 क्वेश्चंस जो कि मैंने आपके सामने रखे मध्य प्रदेश जीके के। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं, आपके कमेंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ वीडियो को आप लाइक भी करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जैसे कि अन्य वो सारे विद्यार्थी जो कि मध्य प्रदेश जीके पढ़ रहे हैं वो लगातार मेरी इस सीरीज से जुड़ें और पूरा का पूरा मध्य प्रदेश जीके अध्ययन कर सकें। Study Concept चैनल आपको सब्सक्राइब कर लेना है, उसके लिए ऑल नोटिफिकेशन के साथ में ध्यान रहे, ऑल का रेडियो बटन सेलेक्ट करने के बाद ही आपको सब्सक्राइब का बटन क्लिक करना है, जिससे कि सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे और एक भी वीडियो आपका मिस नहीं होगा। तो इसी के साथ अपना ये वीडियो मैं ये समाप्त करता हूँ। अगला एमपीजीके का अगला वीडियो आपके पास में कल ठीक समय पे आ जाएगा, तो लगातार ट्यून करके देख रही है, देखते रहिए मेरा Study Concept चैनल। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।